देखिए आज अपन देखेंगे effect of unsymmetrical spacing between transmission line. मतलब ट्रांसमिशन लाइंस के बीच में जो डिस्टेंस होता है अगर वो अनईक्वल हो तो उसके क्या इफेक्ट्स होते हैं। देखिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन आते हैं काफ़ी इनडायरेक्ट तरीके से कंपटीशन के एग्जाम में, ठीक है। तो सबसे पहला जो इफेक्ट होता है इनकी अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग की वजह से इनके लाइंस के पैरामीटर पे, ठीक है। पहले मैं आपको बता दूं कि जो अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग होती है ना, इसकी वजह से जो लाइंस हैं इनके पैरामीटर जैसे inductance, capacitance, इन पे फ़र्क पड़ता है, ठीक है। और inductance, capacitance इन पे फ़र्क पड़ने की वजह से और क्या कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो भी अपन देखेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो अपन देखते हैं कि जो अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग है, ठीक है, उसकी वजह से जो inductance है वो तीनों कंडक्टर की वो सेम नहीं रहती। और अपन यही चीज़ देखेंगे कि वो सेम कैसे नहीं रहती, ठीक है, और उसके सेम ना रहने की वजह से और क्या कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, ठीक है। तो पहली चीज़ तो अपन तीन कंडक्टर बना लेते हैं, ए, बी और सी, ठीक है। तीनों के बीच में डिस्टेंस बना लिया और अपन को पता है जो डिस्टेंस है वो सेम नहीं है। और अपन को बात करनी है सबसे पहले inductance की, जो कि अपन ने पढ़ लिया कि सेम नहीं होती, ठीक है ना। तो और वो देखेंगे सेम क्यों नहीं होती। तो देखो inductance का जो फॉर्मूला होता है ना वो होता है लैम्डा बाय आई। लैम्डा कुछ नहीं होता, फ्लक्स लिंकेज होता है, ठीक है ना। वो उसका जिसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है एन फाई, ठीक है, एन फाई बाई आई। मतलब <clears throat> मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि जितना ज़्यादा फ्लक्स लिंकेज इंक्रीज होगा, ठीक है, उतनी ज़्यादा inductance बढ़ेगी। अब देखो फ्लक्स लिंकेज एक, एक जो टर्म, टर्म है, आप इसको सिंपल से समझो कि total flux linked with the conductor को फ्लक्स लिंकेज बोलते हैं। बहुत ही सिंपल शब्द में अगर मैं बोलूँ तो फ्लक्स लिंकेज बोलते हैं कि एक कंडक्टर से टोटल कितनी फ्लक्स लिंक कर रही है, ठीक है ना, तो उसको फ्लक्स लिंकेज बोलते हैं। अब आप देखो यहाँ पे ये तीन कंडक्टर बना दिए मैंने ए बी सी, ठीक है। तीनों के बीच में जो डिस्टेंस है ए बी, बी सी और सी है वो डिफरेंट है, ठीक है ना, तीनों ही डिफरेंट है। अब अपन बात कर रहे हैं किसकी, इनकी inductance क्या होगी। तो देखो वायर है, करंट फ्लो करेगा तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड होगी, तो आप ये रेड कलर में तीनों के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड देख सकते हो। देखो जो बी है वो मिडिल पोजीशन पे पड़ा है, ठीक है ना, तो उससे सी की भी फ्लक्स लिंक करेगी और ए की भी फ्लक्स लिंक करेगी, ठीक है। तो मैं ये बोलता हूँ इसकी जो फ्लक्स, वो लिंकेज फ्लक्स है, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि इससे इसकी भी फ्लक्स और इसकी भी फ्लक्स लिंक करी है, तो इसकी inductance क्या होगी, सबसे ज़्यादा हो गई, ठीक है ना। तो इसकी जो inductance है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब देखो जो ए है उससे बी की फ्लक्स लिंक कर रही है और ए और बी के बीच में डिस्टेंस है ना वो बहुत कम है, तो मतलब पूरी की पूरी फ्लक्स लिंक कर जा रही है दोनों की, ठीक है ना। तो ए की जो inductance होगी ना <clears throat> वो बी से तो कम होगी लेकिन सी से ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि जो सी का डिस्टेंस है ना बी से वो थोड़ा ज़्यादा है, तो इन दोनों बी और सी की फ्लक्स लिंक तो कर रही है लेकिन कम कर रही है, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा बी की फ्लक्स लिंकेज थी तो इसकी inductance सबसे ज़्यादा, फिर ए की फ्लक्स लिंकेज थी तो इसकी inductance फिर सेकंड नंबर की, फिर सी की फ्लक्स लिंकेज थर्ड नंबर की, क्योंकि इसका डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा था, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख लो कि inductance है ना इस रेशो में है, सॉरी इस ऑर्डर में है, और मैं बोल सकता हूँ सबकी बराबर नहीं है, ठीक है ना। तो मैं बोल सकता हूँ तीनों inductance जो है वो बराबर नहीं है क्योंकि तीनों का फ्लक्स लिंकेज बराबर नहीं है, ठीक है। आप मेरी बात को समझ गए होंगे, ठीक है ना।
तो आप अपन यहाँ पे आ गए कि भैया inductance तीनों की बराबर नहीं है। अब अपन को पता है इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है ना, जो होता है ओमेगा इंटू एल। ओमेगा सबके लिए सेम रहेगा क्योंकि टू पाई एफ, टू पाई तो चेंज होना नहीं और फ्रीक्वेंसी अपनी पता है एक ही रहनी है, ठीक है ना, क्योंकि सप्लाई जो है वो बैलेंस्ड है, एक ही जगह से आ रही है और करंट भी सेम रहना है, करंट की बात बाद में करेंगे, ठीक है। तो ओमेगा एल, ठीक है ना। अब अपन को पता है जब inductance ही तीनों चीज़ों का डिफरेंस है तो तीनों जो लाइंस हैं, तीनों जो लाइंस हैं उनका जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो भी अनइक्वल होगा। इस फॉर्मूले से देख लो, जब एल ही सबका डिफरेंट है तो एक्सएल भी सबका डिफरेंट आएगा, तो ए का एक्सएल, बी का एक्सएल और सी का एक्सएल, तो तीनों नॉट इक्वल्स आ गया। अब अपन तीनों लाइन में वोल्टेज ड्रॉप देखते हैं, आई इंटू एक्स है ना, करंट इंटू इंडक्टिव रिएक्टेंस। अब आपने देखा कि करंट जो है वो तो सेम रहेगा तीनों कंडक्टर में, क्योंकि जो अपनी सप्लाई है, सप्लाई एंड है, वहाँ से तो बैलेंस करंट आ रहा था, ठीक है। जो स्पेसिंग है, सिमेट्रिकल स्पेसिंग, वो डिफरेंट है, ठीक है ना, एसिमेट्रिकल स्पेसिंग है, ठीक है, वो डिफरेंट है। तो वोल्टेज ड्रॉप भी सबका डिफरेंट होगा क्योंकि सबका एक्स इंडक्टिव रिएक्टेंस डिफरेंट है, जैसे अपन ने ऊपर देखा। तो मैं बोल सकता हूँ तीनों में जो वोल्टेज ड्रॉप है ना वो डिफरेंट आ रहा है। अब आप देखो अपन ने इस चीज़ को बना लिया ऐसे, तीनों कंडक्टर को अब अपन ने ऐसे बना लिया और अपन ने सप्लाई साइड से ए बी सी को टू टू ट्वेंटी वोल्टेज दिया पर फेज, मतलब ए पे भी टू ट्वेंटी, बी पे भी टू ट्वेंटी, सी पे भी टू ट्वेंटी। जब अपन को पता है जो तीनों में वोल्टेज ड्रॉप है वो डिफरेंट है, ठीक है ना, तो सप्लाई साइड पे भी क्या होगा, जो वोल्टेज आएगा वो डिफरेंट आएगा। मान लो यहाँ पे टू ट्वेंटी था, ठीक है ना, यहाँ पे ए पे टू ट्वेंटी था, इसका वोल्टेज ड्रॉप हुआ ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि तीनों का डिफरेंट है, तो यहाँ पे कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा। मान लो इसका कितना था टेन, बी का वोल्टेज ड्रॉप कितना था टेन, तो यहाँ पे आ जाएगा टू टेन, ठीक है, इसका था थर्टी, तो यहाँ पे आ जाएगा वन नाइन्टी। मतलब सप्लाई साइड से मुझे बैलेंस वोल्टेज दे रहा हूँ, लेकिन reciveving end पे मुझे अनबैलेंस वोल्टेज मिल रहा है, सब तीनों फेस पे वोल्टेज सेम नहीं मिल रहा है, है ना। तो, अ, डिफरेंट inductance का एक ये भी ड्रॉबैक है, ठीक है ना, reciving end, end voltage is not same, और ये काफ़ी बार पूछा भी जाता है, ठीक है। इस बात को मैंने स्टेटमेंट में भी लिख दिया है, मैं पढ़ देता हूँ एक बार। In a power transmission line when the line conductor are asymmetrically space that is not equal space, इतनी बात तो आप समझ गए होंगे। The inductance of each phase is different, तीनों फेसों की inductance डिफरेंट निकली थी, causing voltage drop of different magnitude. Inductance different होने के लिए की वजह से वोल्टेज ड्रॉप भी डिफरेंट मैग्नीट्यूड का है, अपन ने देखा कैसे, ठीक है ना। Even if the system is operating under balance condition, किसके बावजूद, जबकि अपना सिस्टम बैलेंस कंडीशन पे ऑपरेट कर रहा था और करंट तीनों फेस में क्या था, सेम था। अब देखो एक और ड्रॉबैक देखो इसकी वजह से, देखो ये तीन कंडक्टर है, ठीक है ना। अब क्या होगा, Unsymmetrical spacing वजह, वजह से जो एक्सटर्नल फ्लक्स होगी वो, वो कुछ होगी, मतलब जीरो नहीं होगी, ठीक है ना, कुछ वैल्यू होगी उसकी, ठीक है। अब देखो अपन को पता है ये जो फ्लक्स बन रही है वो क्या, किसकी वजह से बन रही है, लाइन कंडक्टर में क्या फ्लो हो रही है, एसी। तो मतलब ये जो, जो फ्लक्स है वो पल्सुएटिंग फ्लक्स है, मतलब change in with respect to time है। अब ये जो फ्लक्स होती है ना, ये लिंक कर जाती है इसके पैरेलल में या इसके साथ में चलने वाली telecommunications lines है। अपन को पता है वेन एवर देयर इज, अब इससे जब ये फ्लक्स लिंक करी तो अपन को पता है whenever there is change in magnetic flux there is induce EMF. Faraday का लॉ है E equals to d phi by d t, whenever there is change in magnetic flux there is induce EMF. तो टेलीकम्युनिकेशन लाइन में क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी और इसकी वजह से इसमें होगा इंटरफेरेंस। ये दूसरा है जो क्वेश्चन में पूछा जाता है।
Also the magnetic field external to the conductor is not zero. Magnetic field जो होगी एक कंडक्टर के बाहरी हिस्से में वो जीरो नहीं होगी। Thereby inducing voltage in adjacent communication line causing interference. तो क्या होगा, जो वोल्टेज इंड्यूस हो जाएगा टेलीकम्युनिकेशन लाइन में जो पास पास में चल रही होती है, ठीक है, उसकी वजह से उनमें इंटरफेरेंस होगा। अब देख लो तो दूसरा पैरामीटर है capacitance. अब आपको पता है अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग में capacitance भी क्या होगा, नॉट इक्वल होगा। क्यों? ये तो आप सिंपल सा ही समझ लो यार, इसमें आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आप मान लो अपन को पता है ये दो कंडक्टर जो होते हैं वो पैरेलल प्लेट की तरह एक्ट करते हैं, ठीक है ना। अब अपन को पता है, आप सिंपल सा ये वाला फॉर्मूला देखो, दूसरे बोल जाओ C equals to E naught A by D. अब डी क्या है, डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल प्लेट्स। अब देखो जब तीनों में डिस्टेंस ही सेम नहीं रहेगा तीनों प्लेट्स में, ठीक है ना, जैसे ये दो प्लेट्स है इनका डिस्टेंस अलग है, ये दो प्लेट है इनका डिस्टेंस अलग है, ये दो प्लेट है इनका डिस्टेंस अलग है, तो capacitance कहाँ से सेम रह सकता है, ठीक है। तो दूसरा ये है अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग की वजह से। अब देखो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा इस अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग से की वजह से होने वाले जो ये ड्रॉबैक्स है इनको ओवरकम करने के लिए अपन ट्रांसपोजिशन ऑफ कंडक्टर्स करते हैं, है ना, या फिर मैं बोल दूँ ट्रांसपोजिशन ऑफ ट्रांसमिशन लाइंस करते हैं, ठीक है। तो वो अपन पढ़ेंगे अगले वीडियो में। Thank you.